नमस्कार, मैं हूं अभय, आप देख रहे हैं Thoktantra. ठोकतंत्र का खास कार्यक्रम पंचायत चुनाव बुलेटिन में आपका स्वागत है। चौथे चरण का मतदान समाप्त हो गया, पांचवें चरण के मतदान की तैयारी है। चौथे चरण के जो मतदान में हाईलाइट्स रहे उसको हम बताएंगे दोस्तों। तो अंठावन दशमलव छः पाँच प्रतिशत वोटिंग हुई है और महिलाओं ने फिर दिखाया है दम। चौथे चरण के मतदान में महिला मतदाता पुरुषों से आगे रही, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। और वहीं हम हर बूथ से, हर पंचायत से अगर सुर्खियों पर नज़र डालें तो गया में पीठासीन पदाधिकारी को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया। अफवाह पहले फैली थी कि पीठासीन पदाधिकारी किसी एक प्रत्याशी को मदद कर रहे हैं, उसके बाद उग्र हो गए थे ग्रामीण। और जैसा आपको पहले बता दिया है कि चौथे चरण में अंठावन दशमलव छः पाँच की पाँच प्रतिशत वोटिंग हुई है। इसमें बांका जिला में सबसे ज़्यादा चौरासी दशमलव आठ पाँच फीसदी वोटरों ने दिखाया है अपना दम, और वहीं सबसे कम बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत है। और चौथे फेज का यह हाल रहा है, कई जगह EVM भी खराब हुए। बाकी बातों पर हम नज़र डालेंगे और हम अगर नज़र डालें कि क्या क्या हुआ है तो गोलीबारी और मारपीट के बीच पंचायत चुनाव का चौथा चरण हुआ है संपन्न। हाजीपुर में फायरिंग हुई है। और हम नज़र डालते हैं समाचार पे विस्तार पे, इन खबरों के क्या है मजमून, क्या है चौथे चरण की हाईलाइट्स। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें। पंचायत चुनाव के चौथे चरण में बुधवार को औसतन अंठावन दशमलव छः प्रतिशत मतदान हुआ। खास बात यह रही कि चौथे चरण में भी महिलाओं ने जमकर वोटिंग की। महिलाओं का वोटिंग प्रतिशत तिरसठ दशमलव पाँच रहा, जबकि पुरुषों का वोटिंग प्रतिशत चौवन दशमलव दो छह रहा। महिलाओं सबसे अधिक वोटिंग प्रतिशत बांका रहा। बांका की जहां बात कर रहे थे, बांका में महिला मतदाताओं ने तिरानवे दशमलव छः पाँच प्रतिशत वोट किया। वहीं चौथे चरण में पटना सहित राज्य के छत्तीस जिलों के तिरपन प्रखंडों में वोटिंग कराई गई। सबसे बांका जिला की ही बात आ रही है, चौरासी दशमलव आठ पाँच प्रतिशत सबसे ज़्यादा वोटिंग रहा, जबकि बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत भोजपुर में मतदान रहा। पटना जिला में औसतन तिरपन दशमलव छः नौ प्रतिशत महिलाओं का औसतन वोट रहा पचपन दशमलव पाँच पाँच, जबकि पुरुषों का इक्यावन दशमलव आठ चार। राज्य निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर दीपक प्रसाद ने कहा कि मतदान शांतिपूर्ण रहा, कहीं से भी किसी अप्रिय घटना की सूचना नहीं मिली। लगभग सभी बूथों पर बायोमेट्रिक सिस्टम काम कर रहा था। उन्होंने कहा कि मतदान में महिलाओं की भागीदारी स्पष्ट है कि राज्य में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हुआ है। अब हम नज़र डालें कि क्या क्या रहा है हाईलाइट्स, तो हाईलाइट्स पर हम नजर डालें तो कुल दो लाख पैंतालीस हज़ार छियासी पदों के लिए आठ लाख इक्यासी चौबीस हज़ार पाँच सौ छियासी पदों के लिए आठ हजार अट्ठासी हजार एक सौ सैंतीस प्रत्याशी मैदान में थे। बाईस और तेईस को होगी मतगणना। और अगर वहीं नजर डाले तो गया से एक बड़ी खबर आ रही है कि गया जिले में चौथे चरण के मतदान के बीच पीठासीन पदाधिकारी को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया। वहीं अगर हम बात करें कि कैसे हुई है घटना, तो इस पर हम नज़र डालते हैं कि घटना हुई कैसे है। तो गया के कोच प्रखंड के प्रखंड के अहियापुर में चल रहे मतदान के अंतिम पहर में पीठासीन पदाधिकारी के क्षेत्र के ग्रामीणों ने दौड़ा दौड़ा कर धुनाई कर दिया। हैरानी की बात यह है कि राइफल बंदूक लिए खड़े पुलिस अधिकारी घटना में मुख्य दर्शक बने रहे। यही नहीं, पीठासीन पदाधिकारी रहे शिक्षक कमलेश चौधरी का आरोप है कि पुलिस ने ही उन्हें ग्रामीणों के सामने सुपुर्द किया है, जिसके बाद यह घटना घटी। कोच प्रखंड के गुरुआ पर कोच व गुरुआ प्रखंड के सीमा पर बसे अहियापुर गांव में सुबह से लेकर दोपहर बाद तक मतदान सही तरीके से चल रही थी। मतदान की प्रक्रिया काफ़ी धीमी थी, इसके चलते मतदाताओं में रोष था। इसी बीच आरोप यह लग रहा था कि पीठासीन पदाधिकारी किसी खास उम्मीदवार को वोट दे रहे हैं, तो अधिकारी और पुलिस बल के ने अधिकारी ग्रामीणों के समक्ष अपनी बात रखने में पीठासीन पदाधिकारी को पुलिस बल और अधिकारियों ने कहा कि ग्रामीणों के बीच अपना बात रखिए। जैसे ही पीठासीन पदाधिकारी मतदान केंद्र के बाहर अपनी बात रखने पहुंचे, ग्रामीणों ने उन्हें खोज कर खुले मैदान में ले गया और जमकर उनकी धुनाई कर दी। मामला हाथ से निकलते देख मौके पर मौजूद पुलिस कर्मियों ने बड़ी अधिकारियों घटना की सूचना दी। इस पर बड़ी संख्या में मौके पर पुलिस अधिकारी पहुंच गए हैं। जैसा कि चौथे चरण में मतदान शांतिपूर्ण ही रहा, फिर तेज बारिश में लोग खड़े रहे और मतदान देते रहे। तो अगर जिला बार हम नज़र डाल ले तो और क्या क्या हाईलाइट्स रही, तो हम चौथे चौथे फेज में EVM की खराबी के पांच मामले आए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग का जैसा कहना है, वैशाली के लालगंज बूथ पर एक सौ बूथ संख्या एक सौ सत्तानवे पर झड़प हुई, जिसमें एक शख्स घायल हुआ। पुलिस टीम के साथ भी झड़प हुई है। चौ, चौथे फेज में पांच मामले EVM खराबी के आए हैं। वहीं चार मामले मतदान केंद्र में गड़बड़ी संबंधित आए हैं, जिसकी जांच कराई जा रही है। वोटिंग में औसत गड़बड़ी करने वाले पर कार्रवाई की जाएगी। चौथे चरण में एक सौ सैंतालीस लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बात करें नवादा की बात करें तो यहाँ अकबरपुर में इकसठ दशमलव पाँच नौ फीसदी, जिसमें बासठ फीसदी महिला मतदाताओं ने वोटिंग की। पुरुषों का आंकड़ा उन उनसठ दशमलव एक आठ फीसदी है। और वैसे EVM में सभी का भाग्य कैद हो गया है। बाईस और तेईस को होगा चुनाव। और एक खबर आ रही है, वोटिंग के दौरान महिला बेहोश हो गई। गया से ही खबर आ रही है, गया पंचायत चुनाव के चौथे चरण में गया के गुरुआ और कोच में मतदान हो रहा है। इस दौरान गुरुआ प्रखंड के कोलौना पंचायत के उर्दू मध्य विद्यालय के मतदान केंद्र संख्या पचहत्तर छिहत्तर पर मतदान कार्य में गड़बड़ी की सूचना पर दो प्रत्याशियों के समर्थक आपस में भिड़ गए। बताया जा रहा है कि एक प्रत्याशी समर्थक का समर्थक लोगों को मतदान दिलाने के लिए बार बार मतदान केंद्र के अंदर ले जाकर मतदान कार्य को प्रभावित कर रहा था। इसी पर विवाद हो गया। मतदान केंद्र पर मारपीट की सूचना पर टाउन डीएसपी, सीआरपीएफ एक सौ उनसठ बटालियन, शेरघाटी एसडीओ सहित कई पुलिस अधिकारी मौके पर पहुंचे, मामले को शांत कराया। वही घटना के बाद मतदान केंद्र के बाहर भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दी गई है। शेरघाटी एसडीओ अनिल कुमार रमन ने मौके से एक प्रत्याशी के भाई को हिरासत में लिया है, उससे पूछताछ की जा रही है। इधर मार का मारपीट की घटना में एक महिला मतदाता बुरी तरह घायल हो गई। घायल महिला के इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया है और लाइन में खड़ी थी महिला, इस कैसे घटना घटी तो शेरघाटी एसडीओ अनिल कुमार रमन ने बताया कि पंचायत चुनाव के दौरान मारपीट की घटना को सांप्रदायिक रूप देकर अफवाह फैलाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन वैसा कुछ नहीं हुआ, स्थिति समान है। वहीं मतदान कार्य बाधित न हो इसके लिए अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती कर दी गई है। मतदान कर शांतिपूर्वक चल रही है। घायल महिला मतदाता के पति महेश यादव ने बताया कि मतदान के लिए कतार में खड़े थे, मारपीट के दौरान भगदड़ मची, इसी दौरान महिला जख्मी हो गई। और बारिश के बावजूद भी जट डटे रहे रोड। हाजीपुर में हुई थी फायरिंग। और इस तरह से मैं आपको बता दूं कि पंचायत चौथे चरण के पंचायत चुनाव के दौरान लगातार बारिश हो रही थी। उस बारिश के दौरान भी मतदाता डटे रहे और अपनी बारी का इंतजार करते रहे। कुछ छाता लगा के रहे, कुछ कीचड़ रास्ते में भी फंसे रहे। तो यह थी पंचायत चुनाव से जुड़ी तमाम खबरें, हाईलाइट्स। इसी तरह से खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।